इस वीडियो मैं आपको बताऊंगा M.I.U.A. 10 डिवाइस के लिए बेस्ट थीम्स मैं इस संडे बताऊंगा M.I.U.A. 10 डिवाइस के लिए ऐसे एक बेस्ट थीम्स जिसे ट्राई करके आप अपने M.I.U.A. 10 डिवाइस का यूज काने का जो अभी तक के एक्सपिरियेंस है उसे और एक लेविल तक जरूर से इंप्रूफ कर सकते हैं और इस वीडियो को जो लास तक देखेगा उसके लिए मैं इस स्पेशल थीम्स बताऊंगा जिसे ट्राई करके आप अपने M.I.U.A. 10 डिवाइस का लूक और भी हैंसम और और भी कास्टुमाइजेबिल कर सकते हैं तो इस वीडियो को लास तक जरूर देखना है तो दाउट एनी मोस्टिं टाइम लेट्स के स्टार्टेड सबसे पहले तो मैं यहां पर जो भी थीम आपको बताऊंगा मैं सारे के सारे थीम का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पर प्रपाइट कर दूंगा और इस सारे के सारे थीम ऑफिशियल थीम है तो आपको कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है तो simply आपको अगर इस theme को डाउनलोड करना है जो यहाँ पर first theme है ओ है SIOS version 10 SIOS V10 search करने से आपको simply theme store पर एफ theme देखने को मिल जाएगा simply आपको इस theme को डाउनलोड कर लेना है और यह 5.5 MB कंदर आपको इस theme को देखने को मिल जाएगा और इसका जो notification panel है वो एक blue eyes से आपको इसमें देखने को मिल जाएगा यहाँ पर blue eyes feel आपको यहाँ पर मिल जाएगा and blue and white के combination आपको notification panel मिल जाता है जो देखने में काफी weathering लगता है and then यहाँ पर इसका जो icon मिलता है वो icon तो काफी खूब सूरत है यहाँ पर इसका जो icon का shape है वो तो मुझे पर्सलों ने काफी जाएगा और इसका जो icon pack यूज की गई है वो पूरे iOS के तरह inspired है और काफी अच्छा look भी देता है अब अपने MIUI 10 डिवाइस का simply आप यहाँ पर call screen पर जाएंगे तो यहाँ पर call screen भी आपको iOS जैसा मिल रहा है जो देखने में काफी weathering लगता है और यहाँ पर इसके जो notification panel या notification control center जो भी कहते है वो भी काफी weathering की गई है and then simply आप यहाँ पर जाएंगे lock screen पर तो lock screen पर यहाँ पर एक बड़ास आपको यहाँ पर digital clock देखने को मिल जाता है उसके नीचे आपको यहाँ पर time and November यहाँ पर जो month है वो आपको देखने को मिल जाएगा day and month जो की देखने में काफी weathering लगता और यहाँ पर इसको clock का style है ओ भी काफी अचा है तो आपको इस theme को एक बड़ से एक बड़ जरू से try करनी चाहिए और simply यहाँ पर जो bonus theme के हम लोग बात करने वाले हैं simply आपको अगर उस theme को download करना है तो मैं description पर link provide कर दूँगा आप वहाँ से जाके download कर लेना और इस theme का जो name है ओ है Starry Sky Starry Sky V10 इस theme का size इस भी काफी छोटा सा है और यह theme पूरा आपको चाइना जो यहाँ पर M.I.U.18 जो China ROM होता है यहाँ पर जो global beta ROM होता है उसके तरह inspired की गई है कि आप इसे apply कर देंगे apply करने के बाद इसका जो wallpaper मिलता है पूरा आपको China ROM M.I.U.18 का जो Chinese ROM होता है उसके तरह आपको इसमें द weathering look create कर देता है आप अपने device के लिए यहाँ पर इसका जो settings tab है और पूरे आपको यहाँ पर notification पैनल जो भी कहते है इसका जो notification पैनल है आपका पूरा यहाँ पर black watch आपको इसमें देखने को मल जाता है simply आप इसको try कर सकते हो तो यह theme के वीडियो कैसा लगा मुझे comment में प् हो